को कि हैलो दोस्तों वलकम बैक टुए चैनल उद्राइइस्पिरेशन दोस्तों काफी दोस्तों का फोन आता है मेरे पास यूटूब पर चैनल है चैनल से नम्बर लेके भी यह लोग ने फोन किया रोर ऐसे तो कस्टमर फोन करते रहते हैं कि कम से कम हमें जो है धू इस वीडियो में आज दो उप्षन बताऊंगा जो भी आपको अच्छा लगे वो कर सकते हो वो खर्चा भी काफी कम है तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों सारे दोस्त जो पहली बारी से चैनल पे आए हैं अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए साथी बेल आइकन दबाएए ताकि फूचर की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे ये वीडियो पूरी देखिएगा अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रू कर दीजिएगा आईए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो सबसे पहला उसन जो है दोस्तों वह तो है कि अगर आप सौसो वाट के दो फेन दो पैनल भी लोट आओ तो आप को चलेगा जो है दो पैनल के लिए बहुत है और अगर आप ड़िसी फैन लेके आते हो डिसी पैन आपको काफी सस्ता पड़ जाएगा लग यह लगाई आपक लेकिन अगर आप दो या तीन पंखे जो है चलाना चाते हो टेवल फैन की में बात कर रहा हूं जो गरों में हमारा जो है रूप फैन जो पर जो चलते हैं वह उनकी बात कर रहा हूं तो वह क्या है कि अगर आप अगर आप तीन पंखे चलाते हो तो डारेट आपके चल जाएंगे लेकि उसमें आपको जो है दोप की जरूत रहेगी रात को आपको वैक अप नहीं मिल पाएगा तो सबसे सस्ता उप्शन तो है यह अगर आपको कहीं पर दिन में चाहिए कई बर क्या उता है जैसे खेतों मे टूबल वगएरा पे लोग दिन में जाते हैं तो उस केस में जो है आप यह उप्शन चूज कर सकते हो काफी अच्छा है इसमें आपका खर्चा भी काफी कम होगा अगर प्रोपर तरीके से सोलर पैनल की फिटिंग करवाते हो सुसो वाट के दो पैनल की तो लगबग आपक आपको इसका बैक जो है नहीं मिल पाएगा पहला उप्शन तो है दोस्तों यह दूसरा उप्शन जो है मैं हरे किस्टमर को बजाता हूं कि थोड़ा सा आप जो है कर्चा बढ़ा लीजी उसमें कि हापको लाइफ लॉंग जो है बैक भी मिलेगा और लाइफ का भी अच्छ आप लेके आईए उसमें अगर पूरा तरीके से इंस्टोल्मेंट करवाते हो उनकी इंस्टोलेशन करवाते हो तो आपका खर्चा वही साथ से 8000 रुपे गाता है अब आपको चलाने है जो घर में अपना एसी जो फैन होते हो चलाने है उसके लिए आपको जो है बैटरी ही देता है उसे इकता चलाने के लिए आपको इन्वर्टर की जरूत पढ Jeanne कि हमारा जो डिसी जो सोलर पैनल होता है वो डिसी जो है करंद देता है तो ऐसे केस में आपको इनवर्टर बैटरी की जरूद पड़ेगी लेकिन एक छोटा प्रोडक्ट में आपको बताता हूं सबसे छोटा इनवर्टर आप 600-700 वीए का इनवर्टर ले सकते हो लगवाद 2- बैटरी फटने का भी चांस नहीं है क्योंकि आपके जो दो पंक्खे चलेंगे 2-80C वाट के लिए अगर 2 पंक्खे हैं तो लगवाद आपका 190-200 वाट के आसपा जो लोड हो जाता है और यह जो 200 वाट के आसपा जो लोड होता है यह डिसी में अगर गम काउंट करें तो ल रात के ब्यकड़ आपके लिए दो पंक्खे वैशे पूरे दिन निकाल देंगे पूरी रात दो पंक्खे निकाल के रगवाद laugher लगवाद एक ढंग दाट लंग और दो filに नबबे एच की मिल जाएगी तो यह से केस में अगर हम बात करें पास एजा रूपे की बैटरी का हम लेके चलते हैं ठीके जी तो दो धाई जा रूपे का जो फास ही हो जाता है और साधे साथ जा रूपे ही आपका पैनल का खर्चा हो जाता है प्रोपर तरीके से फिटिंग हो जाएगी अच्छा आपका बैकप मिलेगा अच्छे आपकी लाइफ रहेगी बैटरी की बी इनवर्टर की बी और साथी साथ अगर आप फैन नीच रहना चाते हो यह जो है इसके साथ साथ है वह आप यूज कर सकते हो यह प्रड़क्ट भी काफी अच्छा है वैसे मैं ज जो है सला देता हूं वह है जो सिंगल इनवर्टर बैटरी का साथ होता है वह तो आप लगवाई यही लगवाई यह अगर घर में आप यूज कर रहे हो तो उसमें क्या है कि आप दो के वज़ाए च्यार फैन भी चला सकते हो आपको बैकप का भी चानलता है लाइट और टी जो है काम चला सकते हो डायट उसमें जोड़के लेकिन आपको पैनल जो है वह अच्छे से फिट करना होगा प्रोपर डिगरी के हिसाब से ही वह लगाना होगा तर भी उसका पूरा करनट जो आपको मिलेगा बहुत से लोग जो है उसको वैसे ही एच्छत पर लिख रख दे टो आप को मैं टाइप करके जो मुझे बता सकते हो किसी और टोपिक के उपर जो है आपको वीडियो चाहिए तो ओ मुझे आप बता सकते हो मैं जल से दद जल जल जो है वीडियो देने कि आपको कोशिज करूँ हमाँ कमेंट जरूर करते रिएगा दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजेगा अपने साथे फ्रेंड सर्कल में क्योंकि हरो जो हम आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूं और सब्सक्राइब करने के साथ साथ दोस्तों बैल आइकन जर